आज का जो हमारा टॉपिक है वो है MS Word, PGDC के सेकेंड यूनिट का हम MS Word का Equation Editor के बारे में हम जानेंगे Equation Editor के बारे में आपको जानकारी मैं देना चाहूँगा ये MS Word की Insert Tab में मिलेगा आपको यहाँ पर Last में Equation Editor और इसका यूज किया जाता है mathematical equations को type करने के लिए क्योंकि keyboard से हम alphabet और numbers और कुछ special symbols को type कर पा रहे थे लेकिन mathematical equations को type करते में बड़ी दिक्कत होती थी उसके लिए एक नए feature को implement किया गया था MS Word में इसका नाम है Equation Editor और ये आपको Insert Tab के ribbon पर मिलेगा Insert Tab पर जाते ही आपको Equation Editor यहाँ पर दिख रहा है इस पे आपको सारे equations को type करने की facility मिलेगी लगबद mathematical सारे equations आप इसमें type कर सकते हैं तो इसको use कैसे करना है आज हम देखेंगे practically ये MS Word का एक feature भी है आप एक एडवांस पीचर के रूप में इसको बता सकते हैं कि MS Word में Equation Editor है जिसे हम mathematical equations को आसानी से type कर सकते हैं तो देखते हैं इसका use कैसे करते हैं इसका use करने के लिए आपको सबसे पहले Insert Tab में जाना होगा और यहां पर देखिए MS Word या किसी भी इस तरीके से Microsoft के product में use करने का दो तरीका होता है यहां पर देखिए छोटा सा arrow बना हुआ है यहां पर आप क्लिक करिए या इसके उपर क्लिक करिए देखिए दोनों option अलग-अलग है यहां पर आप क्लिक करते हैं तो देखिए कुछ selected area आता है और यहां पर क्लिक करेंगे तो अलग आएगा तो मैं दोनों option को पहले आपको दिखाता हूँ पहले आप अगर arrow पर क्लिक करते हैं नीचे तो आपको कुछ यहां पर पहले से बने-बनाए देखिए बिल्ट-इन पहले से बने-बनाए कुछ format दिये हुए है यह कुछ ऐसे format है जो लगभग सभी लोग use करते हैं जैसे circle वाला format और इस तरीके से कुछ theorems यहां पर दिये हुए है कुछ series के theorems दिये हुए है तो यह कुछ common format है जो बहुत ज़्यादा use किये जाते है अगर आप इन common formats को use करना चाहते है तो अच्छी बात है और अपना खुद का एक equation format बनाना चाहते है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा इसके उपर click करना पड़ेगा यह symbol के उपर यहाँ पर click करेंगे तो देखिए आपको एक नई ribbon यहाँ पर एक नई ribbon display हो जाएगी और यहाँ पर इसका एक control डिस्पले हो जाता है देखिए एक नई ribbon जो थी पहले design वाली ribbon पहले नहीं दिख रही थी फिर से इसको दिखा देता हूं आपको यह भी design वाली ribbon है वो यहाँ पर नहीं दिख रही है इसको मैं delete कर देता हूँ, तो दो तरीका है, आप insert में जाएए, अगर आपको कुछ common format यूज करने हैं तो ठीक है, और खुद का नया format बनाना है तो आप इसके उपर पर click करेंगे, यहाँ, symbol के उपर, तो यहाँ पर आपको एक नई ribbon आ जाएगी, लेकिन नई ribbon आ गई, और य क्लियर कर देता हूँ, अब मैं जाता हूँ, मुझी खुद का equation लिखना है, तो मैं equation पर click करूँगा, यहाँ पर देखिए, बहुत सरे equation की symbols यहाँ पर दिख रहे हैं, और यहाँ पर आप click करेंगे, तो और भी symbols आपको दिखाई देगी, इन में से आप basic maps वगेरा के कुछ symbols से आप select कर सकते हैं, के अलावा यहाँ पर कुछ structures दिख रहे हैं, तो for example, मुझे ऐसा structure लिखना है, तो मैं यहाँ पर click करूँगा, देखिए, यह format चाहिए, जो blank है न, इस type से blank वाला format वाला, वहाँ पर आप कुछ लिख सकते हैं, तो मुझे यह format चाहिए, मैं इस पर click किय देखिए, ऐसा format आगया, उसके बाद यह जो डबा दिख रहा है, इसको आपको click करना है, ऐसे select हो जाएगा, अब मुझे यहाँ पर चाहिए 3 by 2, 3 by 2 लिखने के लिए दिखिए, यहाँ पर यह वाला function use करेंगे हम, तो यहाँ पर हम 3 by 2 ऐसा चाहिए, कि ऐसा चाहिए, कि ऐ ओर आगये, ऐसा चाहिए, जीसा आपको एसा चाहिए, आप इसको select करिए, यह डबा दो डिबे में बढ़ गया, अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मैंने लिखना है two, यहाँ पर मुझे लिखना है x, तो इसको select किया, यहाँ यहाँ पर मैंने लिखा x, तो और bugle के click कर यह देखिए, यह equation आपका type हो चुका है, इस तरीके से mathematical बड़े-बड़े equations को आप आसानी से type कर सकते हैं, insert में जाए ही, equation type करने के लिए आपको क्या करना होगा, equation editor में जाए ही है, और इस तरीके से बने-बना equation को भी आप type कर सकते हैं, तो यह कुछ equation के format ऐसे हैं, जो पहले स हम common format use करते हैं, और आप अपना कुछ equation में आना चाहते हैं, user defined equation यहाँ पर type करना चाहते हैं, तो बहुत easy है, फिर से एक बार repeat कर रहा हूँ है, insert में जाएंगे, यहाँ पर arrow पे तब click करेंगे, जब कुछ common format जो पहले से बने-बनाया format है, इनको हम ऐसे use कर सकते हैं, और यह यहाँ पर इसकी value को हम change कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर e to the power r कर देता हूँ, e to the power 2, पहले से बने-बनाया कुछ format या templates दिये हुए हैं, ठीक है, दूसरा option यह है कि आप यहाँ पर खुड का equation अपने हिसाब से design कर सकते हैं, insert में जाएंगे, इसके उपर click करेंगे, यहाँ प्रकार के equation आप यहाँ पर ले सकते हैं, मैं फिर से एक बार बना के दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैंने under root वाला लिया, और यह बीच में फिर click की है, डबबे में देखी है, डबबे पर click कर दिया है, और इस तरीके का मैं summation वाला कुछ लेना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर summation ले लिया, यहाँ पर कुछ मैंने limit दे दी, I equal to 2 और यहाँ पर लिखा I equal to 0, यहाँ पर मैं लिखना चाहता हूँ, कुछ इस तरीके से या यह वाला लिखना चाहता हूँ, यहाँ पर limit दे दी, हलाकि equation गलत है, मैं ऐसा type करके बस आपको दिखा रहा हूँ कि हम किसी भी प्रकार से कोई भी equation ऐसा type कर सकते हैं, अब देखिए मैंने equation type किया है, जो की normal keyboard से type करना बहुत मुश्किल है, या किसी दूसरे text editor से type करना बहुत मुश्किल है, और की, sorry, typewriter से तो यह नामुम्खिन जैसा ही है, typewriter में यह सब चीज़े आप type नहीं कर सकते, तो mathematics के जो question paper होत थे typewriter से उनको type नहीं किया जा सकता था, तो यहाँ पर typewriter जो है, बिलकुल 0% result देता था, और MS Word जो है, उस पे अच्छे से work करता है, तो typewriter की बदले computer में MS Word यूज़ करना ज़्यादा हमें benefit देगा, पहले जब typewriter हुआ करता था, उस समय mathematics के paper को solve करने के लिए हमें press में, sorry, mathematics के paper को छपाने के लिए press में देना पड़ता था, वहाँ पर offset printing के through mathematics के paper छपे जाते थे, जिसमें काफी समय, पैसा और महनत भी लगती थी, जो अब यह काम हम MS Word से काफी अस्तानी से कर सकते हैं, और तुरंत इसकी multiple copies जो है, print निकल जाती है, तो यह था हमारा equation editor, आज का जो ह